Hello students, आज हम पढ़ेंगे basis of classification of animals, जंतुओं के वर्गीकरण का आधार। ये जो टॉपिक है बेसिक जूलॉजी से रिलेटेड है। इसके अंतर्गत अपन जितने भी जैसे कि एनिमल्स पृथ्वी के ऊपर प्रेजेंट है उनको किस आधार पर डिवाइड करें, उस आधार या उन लक्षणों के बारे में अपन स्टडी करेंगे। तो ये जो टॉपिक है ये RPSC के द्वारा जितनी भी एग्जाम्स कंडक्ट करवाई जाती हैं जो बायोलॉजी से रिलेटेड हैं उनके अकॉर्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि नॉर्मल अपन classification वगैरह पढ़ते हैं तो कई क्वेश्चन ऐसे सिंपल आते हैं कि वो अपन इन लक्षणों के आधार पर अगर इस चैप्टर को अपन ठीक से समझ लें तो इजीली अपन उनको सोल्व कर सकते हैं। तो आज अपन उन लक्षणों का अध्ययन करेंगे जिनके आधार पर जितने भी एनिमल अर्थ पर प्रेजेंट हैं उनका वर्गीकरण किया गया है। तो इन लक्षणों में फर्स्ट कैरेक्टर है number of cells in animals, यानी जंतुओं में कोशिका की संख्या कितनी है उस आधार पर एक तो वर्गीकरण किया गया है। सेकंड कैरेक्टर इसके अंदर है ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन या संगठन की कोटि उनकी क्या है, कि उनकी बॉडी है वो एक सेल से बनी हुई है, बहुत सारी सेल से बनी हुई है, टिश्यू से मिलकर बनी हुई है, ऑर्गन से मिलकर बनी हुई है, या ऑर्गन सिस्टम लेवल का उनका बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है। इस आधार पर जंतुओं का वर्गीकरण किया गया है। थर्ड इन्होंने कैरेक्टर लिया है symmetry, कि उनकी बॉडी है उसके अंदर symmetry या सममिति कैसी है, रेडियल है, बाइलेटरल है। फोर्थ इन्होंने कैरेक्टर लिया है coelom, coelom presence absence and its types, देह गुहा की उपस्थिति और अनुपस्थिति और इसके प्रकार के आधार पर जंतुओं को कितने भागों में डिवाइड किया गया है। फिफ्थ कैरेक्टर है segmentation या खंडी भवन। सिक्स्थ कैरेक्टर है characters are related to development और एम्ब्रियोजेनी, यानी कि उसके परिवर्तन से संबंधित लक्षण या फिर भ्रूणोद्भव से संबंधित लक्षण। इसके परिवर्तन से संबंधित लक्षण सिक्स्थ वाला।
परिवर्धन से संबंधित लक्षण या भ्रूणोद्भव, यानी कि उसका एम्ब्रियो है उसका डेवलपमेंट कैसे हो रहा है। तो इसके अंदर अलग से और कैरेक्टर आ जाएंगे। फर्स्ट आ जाएगा इसके अंदर नंबर ऑफ जर्म लेयर्स, जनन स्तरों की संख्या, कि कोई भी एनिमल है उसके अंदर जर्म लेयर्स कितनी है, दो है या तीन है, जैसे कि एक्टोडर्म, एंडोडर्म, मीजोडर्म, या फिर इसके अंदर दो ही जर्म लेयर है, एक्टोडर्म और एंडोडर्म ही है। सेकंड इसके अंदर टाइप ऑफ क्लीवेज, क्लीवेज किस प्रकार का हो रहा है, विदलन के प्रकार कि होलोब्लास्टिक क्लीवेज है, मीरोब्लास्टिक क्लीवेज है, डिस्को ब्लास्टुला उसके फलस्वरूप बनता है, तो किस तरह का क्लीवेज उसके अंदर प्रेजेंट है। थर्ड आ जाएगा इसके अंतर्गत fate of blastopore, fate of blastopore या origin of embryonic mouth, blastopore का भविष्य या भ्रूणीय मुख की उत्पत्ति, कि एम्ब्रियो के अंदर जो ब्लास्टोपोर है उसका भविष्य क्या है, कि उससे एम्ब्रियोनिक माउथ का फॉर्मेशन हो रहा है या फिर एम्ब्रियोनिक एनस का फॉर्मेशन हो रहा है। इसके अकॉर्डिंग भी एनिमल किंगडम में जितने भी एनिमल है उनको डिवाइड किया गया है। फोर्थ इसके अंदर कैरेक्टर लिखा है origin of coelom and types, देहगुहा की उत्पत्ति तथा प्रकार। तो ये जो कैरेक्टर है ये किसके अंतर्गत आ गए? परिवर्धन से संबंधित लक्षण या भ्रूणोद्भव से संबंधित कैरेक्टर। ये मेन कैरेक्टर थे जिनके आधार पर क्या एनिमल्स को डिवाइड किया गया है। अब अपन इनको डिटेल में पढ़ेंगे। फर्स्ट कैरेक्टर था number of cells, number of cells in animals, जंतुओं में कोशिका की संख्या। कि कोई भी एनिमल है उसके अंदर कोशिका की संख्या कितनी है, इस आधार पर दो टाइप्स हो गए इसके। फर्स्ट है इसके अंतर्गत यूनिसेलुलर एनिमल्स या एक कोशिकीय जंतु। यूनिसेलुलर वर्ड से ही अपने को पता चल रहा है, यूनि का मतलब है सिंगल, यानी कि ऐसे जंतु जिनकी बॉडी है एक कोशिका से मिलकर बनी हुई है, सिंगल सेल, यानी एक कोशिका से ही पूरी बॉडी मिलकर बनी हुई होती है। मतलब कि कोई भी एनिमल है उसकी अगर वो सिंगल सेल से मिलकर बना हुआ होता है तो वो सिंगल सेल ही उसके अंदर रेस्पिरेशन, एक्सक्रीशन, न्यूट्रिशन, रिप्रोडक्शन ये सारे काम करती है। एग्जाम्पल है, मैंने आपको concept of five kingdom scheme के अंतर्गत बताया था कि जितने भी यूनिसेलुलर एनिमल है वो सिंगल फाइलम के अंतर्गत आते हैं, फाइलम प्रोटोजोआ। इसके अंतर्गत जितने भी एनिमल होंगे वो सिंगल सेल से मिलकर बने हुए होते हैं। प्रोटोजोआ फाइलम है, इसके एग्जाम्पल मैंने आपको बताए थे अमीबा, पैरामीशियम, ट्रिपेनोसोमा, प्लाज्मोडियम, Euglena etcetera. ये सारे के सारे एग्जाम्पल हैं फाइलम प्रोटोजोआ के। तो प्रोटोजोआ के अंतर्गत जितने भी एनिमल्स हैं वो सारे कैसे होंगे? यूनिसेलुलर या एक कोशिकीय। दूसरा इसके अंदर है मल्टीसेलुलर या बहुकोशिकीय प्राणी। सेकेंड टाइप है मल्टीसेलुलर एनिमल्स या बहुकोशिकीय जंतु। ऐसे जंतु या ऐसे एनिमल्स जिनका शरीर बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बना हुआ होता है, वो एनिमल्स क्या होंगे? मल्टीसेलुलर एनिमल्स कहलाते हैं। तो इनकी बॉडी है वो large number of cells या मल्टीपल सेल से मिलकर बनी हुई होती है। इसके अंतर्गत जितने भी जो भी फाइलम है, जैसे प्रोटोजोआ फाइलम है, प्रोटोजोआ के अंतर्गत यूनिसेलुलर एनिमल्स आते हैं। तो प्रोटोजोआ को छोड़कर जितने भी एनिमल किंगडम है, पोरीफेरा से लेकर कोर्डेटा तक, ये सारे के सारे एनिमल हैं ये मल्टीसेलुलर होते हैं। Porifera, Coelenterata, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Chordata, तो इनके अंतर्गत जितने भी एनिमल आएंगे वो सारे के सारे क्या है? मल्टीसेलुलर एनिमल्स होते हैं। तो नंबर ऑफ सेल्स के अकॉर्डिंग दो टाइप्स हो गए पूरे एनिमल्स के, एक तो यूनिसेलुलर और दूसरे मल्टीसेलुलर एनिमल। नेक्स्ट इसके अंदर सेकंड कैरेक्टर अपन ने देखा वो है बॉडी ऑर्गेनाइजेशन। सेकंड है इसके अंदर ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन या संगठन की कोटि। तो इसके अंतर्गत जैसे कोई भी एनिमल है सेल से मिलकर बना हुआ है, किसी भी ऑर्गेनिज्म की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट क्या होती है? सेल क्या है?
किसी भी ऑर्गेनिज्म की स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट है वो क्या कहलाती है? सेल। तो कोई भी ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर मेन जो काम करती है, जो स्ट्रक्चर बनाने का और फंक्शन करने का काम करेगी, वो यूनिट क्या है? सेल है। अब सेल्स हैं, उनके स्ट्रक्चर वो कितनी आपस में कॉम्प्लेक्सिटी से मिलकर काम करती हैं, किस तरह से काम करती हैं, किसी भी ऑर्गेनिज्म का बॉडी ऑर्गेनाइजेशन कैसा होगा, तो इसके अलग अलग ग्रेड्स हैं, ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, ये 5 प्रकार के हो सकते हैं। फर्स्ट है इसके अंतर्गत प्रोटोप्लाज्मिक, प्रोटोप्लाज्मिक या एसेल्यूलर लेवल, या इसको बोल सकते हैं जीव द्रव्य कोटि का संगठन। सेकंड है इसके अंतर्गत सेलुलर लेवल, या फिर इसको बोल सकते हैं अपन कोशिकीय कोटि का संगठन। थर्ड इसके अंदर लेवल आ जाता है सेल टिश्यू लेवल या कोशिका उत्तक कोटि का संगठन। फोर्थ लेवल है इसके अंतर्गत टिश्यू ऑर्गन लेवल या उत्तक अंग स्तर का संगठन। और फिफ्थ है इसके अंतर्गत ऑर्गन सिस्टम लेवल का बॉडी ऑर्गेनाइजेशन या अंग तंत्र स्तर का संगठन।
तो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन किसी भी एनिमल में ये 5 प्रकार का हो सकता है। प्रोटोप्लाज्मिक या एसेल्युलर लेवल, या इसको कह सकते हैं जीवद्रव्य कोटि का संगठन। दूसरा इसके अंदर सेलुलर लेवल या कोशिकीय कोटि का संगठन। थर्ड है इसके अंदर सेल टिश्यू लेवल या कोशिका उत्तक कोटि का संगठन। फोर्थ है इसके अंदर टिश्यू ऑर्गन लेवल या उत्तक अंग स्तर का संगठन। और फिफ्थ है इसके अंतर्गत ऑर्गन सिस्टम लेवल या अंग तंत्र स्तर का संगठन। तो ये 5 स्तर है ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन का। ईद के अंदर भी अपन फिर से डिटेल में पढ़ेंगे कि क्या प्रोटोप्लाज्मिक होता है, क्या सेलुलर लेवल होता है, क्या सेल टिश्यू लेवल होता है और क्या टिश्यू ऑर्गन लेवल होगा और ऑर्गन सिस्टम लेवल क्या होगा। तो ये जो चैप्टर है बेसिक है। अब ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, इन सब लेवल के ऊपर क्वेश्चन कंपटीशन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। आपसे पूछ सकते हैं कि फाइलम सिलेंट्रेटा है उसके अंदर कौन सी ग्रेड के, फाइलम सिलेंट्रेटा के अंतर्गत जितने भी एनिमल है उनके अंदर कौन से स्तर का बॉडी ऑर्गेनाइजेशन प्रेजेंट होता है, या फिर जितने भी एनिमल फाइलम है उसमें से आपको किसी का एग्जाम्पल दे देंगे। मान लो कि एस्केरिस है, एस्केरिस के अंदर किस स्तर का बॉडी ऑर्गेनाइजेशन प्रेजेंट होता है। तो ये जो चैप्टर है इसमें से हर एक टॉपिक के अंदर से आपके कंपटीशन एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। मान लो कि जैसे कि अभी आरपीएससी आपसे एसीएफ वाला एग्जाम करवाएगी, तो उसके अंदर जूलॉजी और जूलॉजी के साथ में किसी ने बॉटनी ले रखा है, तो अब कई स्टूडेंट हैं जो बॉटनी से पीजी हैं, जिनको जूलॉजी का नॉलेज ज़्यादा नहीं है, तो उनके लिए ये टॉपिक बहुत अच्छा है। अगर आप नॉर्मल लेवल पे या बेसिक लेवल पे ये टॉपिक सीख जाओगे तो जैसे कि classification है, याद नहीं रहता है, तो उस classification से रिलेटेड कई शॉर्ट क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनको आप इस टॉपिक को पढ़ के ही सोल्व कर सकते हो। तो आपको फुल लेंथ दी आपको classification पढ़ने की जरूरत नहीं है। स्टूडेंट्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करें और मेरे YouTube channel life science study Adda को सब्सक्राइब करें।